तो pipe and cistern हम लोग चालू कर रहे हैं। टाइम एंड वर्क क्या ही एक हिस्सा होता है ये, जैसे टाइम एंड वर्क पूरा टॉपिक है वैसे ही pipe and cistern है। जैसे मान लेते हैं ए किसी कार्य को 20 दिन में करता है, ठीक है, बी उसी कार्य को 25 दिन में करता है। अब यहाँ पे वहाँ पे तो व्यक्ति था और यहाँ पे क्या बोल दिया जाएगा कि कोई pipe ए है जो किसी टैंक को 20 दिन में भरती है, 20 घंटे में भरती है, और कोई pipe पी है जो 25 घंटे में भरती है। तो किसी भी काम को जब हम लोग करने जाते हैं तो काम तो कंप्लीट होता ही होता है, लेकिन यहाँ पे जो टंकी होती है उसको भरा भी जा सकता है और टंकी को खाली भी किया जा सकता है। तो ये दोनों pipe मान लो टंकी को भर रही हैं, तो एक pipe सी और दे दी गई कि ये वाली जो सी pipe है ये टंकी को 10 घंटे में खाली कर सकती है। तो जहाँ खाली करने की बात आए वहाँ माइनस लगा देना और जहाँ भरने की बात आए वहाँ प्लस लगा देना, ताकि हमें बस इस प्लस माइनस से इतना सा ही इंडिकेशन मिलेगा कि ये वाली pipe तो खाली कर रही है, ये दोनों pipe क्या है, भर रही हैं। अब वहाँ पे भी हम लोग एलसीएम लेते थे, यहाँ भी एलसीएम लेंगे। तो एलसीएम आया आपका 100 स्ट्रक्चर में, तो वहाँ तो ये टोटल वर्क होता था, यहाँ टैंक की कैपेसिटी हो जाएगी भाई, टैंक की कैपेसिटी हो जाएगी कि मान लो भाई टैंक आपका 100 लीटर का है, तो ये क्या हो जाएगी, टैंक की कैपेसिटी हो जाएगी। समझ गए। इसके बाद में वहां पे भी एफिशिएंसी निकालते थे 20 का 100 में डिवाइड करके, जैसे 5 आया, यहाँ पे 4 आया, और यहाँ पे माइनस है तो वहां भी माइनस लिखना है, जैसे कि यहाँ पे माइनस है 10 आ गया, ठीक है। तो एक तरीके से आप लोगों का एक घंटे में, वहां पे तो एक दिन में किया गया कार्य, यहाँ पे एक घंटे में या फिर एक मिनट में जो भी टाइम दिया गया हो, भरा गया पानी, भरा या खाली किया गया पानी, किया गया पानी कि pipe ए भरने वाली थी तो उसने 5 घंटे में भर दिया, अकेली एक घंटे में 5 लीटर पानी भरेगी। pipe बी है एक घंटे में 4 लीटर पानी भरेगी। pipe सी है वो एक घंटे में 10 लीटर पानी खाली करेगी, ये बाहर निकालने वाली pipe. ठीक है, इतनी बात समझ में आ गई सभी को? चलो, तो ये समझ में आ गया होगा। अब हम पहले प्रश्न के ऊपर चलते, क्वेश्चन से पूरा कॉन्सेप्ट समझ लेंगे। जल्दी कर, जल्दी जल्दी करूंगा क्योंकि आपको सब कुछ आता है पहले से ही। बोला गया दो pipe ए और बी एक टैंक को क्रमशः 20 मिनट और 30 मिनट में भरते हैं। तो ए 20 मिनट में भर रहा है, बी 30 मिनट में भर रहा है। यदि दोनों pipe एक ही समय एक साथ खोल दिए जाए तो टैंक को भरने में कितना समय लगेगा? तो टैंक की कैपेसिटी कितना मान लूंगा, 60 लीटर। वहां पे टोटल वर्क होता था, यहाँ पे टैंक की कैपेसिटी होती है। तो ये कितने मिनट में भर देगी, एक एक घंटे में कितना भरेगी पानी? तीन लीटर एक मिनट में, और ये दो लीटर भरेगी। अब दोनों को एक साथ खोल दिया गया तो टोटल टैंक की कैपेसिटी बारह साठ लीटर है, और दोनों को एक साथ खोल दिया जाएगा तो एक मिनट में कितना भरेंगे ये? पांच लीटर भरेंगे कि नहीं भरेंगे बताओ? एक मिनट में पांच लीटर भरेंगे तो साठ लीटर कितने मिनट में भरेंगे? बारह मिनट में भरेंगे। वहां पे टोटल वर्क का फॉर्मूला होता था एफिशिएंसी मल्टीप्लाई बाय डेज, और यहाँ पे टोटल कैपेसिटी का फॉर्मूला है एफिशिएंसी मल्टीप्लाई बाय टाइम। वो टाइम आपका घंटे में भी हो सकता है, वो टाइम आप लोगों का मिनट में भी हो सकता है, किस में भी हो सकता है। तो एफिशिएंसी आपको निकालना था क्या? आपको निकालना था टाइम। तो टाइम क्या होता है? Total capacity divide by efficiency. तो ये देखो टोटल कैपेसिटी कैपेसिटी है और ये डिवाइड में क्या है आप लोगों का एफिशिएंसी है, तो ये क्या आ जाएगा? टाइम आ जाएगा। Time is equal to total capacity divide by efficiency. समझ गए? तो बारह आंसर आ गया। नेक्स्ट प्रश्न के ऊपर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा क्या बोल रहा है। एक टैंक में दो pipe लगे हुए हैं। पहला pipe एक टैंक को चार घंटे में भरता है, पहला pipe चार घंटे में भर रहा है। दूसरा pipe सोलह घंटे में खाली कर सकता है। दूसरा pipe देखो सोलह घंटे में खाली कर सकता है, तो माइनस लगा देना है। दोनों पाइपों को एक साथ खोला जाए तब टैंक कितने समय में भरेगा? देखना भाई, टैंक की टोटल कैपेसिटी मान लो सिक्सटीन, तो ये घंटे में चार भरेगा और ये घंटे में एक माइनस कर देगा। अब ध्यान से समझिएगा, यहाँ पे देखो एक घंटे में ये वाला pipe है तो चार लीटर पानी अंदर डाल रहा है और एक घंटे में ये वाला pipe एक लीटर पानी बाहर निकाल ले रहा है। तो एक घंटे में टोटल जब दोनों खुले रहेंगे तो कितना लीटर पानी भरा जाएगा? तीन लीटर भरा जाएगा कि नहीं भरा जाएगा? तो एक घंटे में तीन लीटर पानी भरा जा रहा है तो सोलह लीटर पानी जो कैपेसिटी है टैंक की वो कितने में भरा जाएगा? पांच सही एक बटा तीन आवर्स। ये रहा option number D is your answer. ठीक है, चलो नेक्स्ट चलते हैं। खाली करने वाला pipe होता है तो उसकी एफिशिएंसी माइनस हो जाती है कि भाई भरने वाला pipe तो पानी डाल रहा है, खाली करने वाला बाहर निकाल रहा है। नेक्स्ट आ जाओ, क्वेश्चन क्या बोल रहा है। A pipe can fill a tank in ten hours, एक pipe दस घंटे में भर सकता है। While another pipe can empty it in six hour, दूसरा pipe इसको छह घंटे में खाली कर सकता है। Find the time taken to empty the tank when the both the pipes are open simultaneously. दोनों पाइपों को एक साथ खोल दिया जाए तो टैंक कितनी देर में खाली हो जाएगा? टैंक की कैपेसिटी बताओ यहाँ पे कितनी मानूं, तीस मान लूं, तो ये तो प्लस तीन हो गया, ये माइनस पांच हो गया। अब दोनों को एक साथ खोल दिया जाएगा, दोनों को एक साथ खोल दिया जाएगा तो पहला वाला pipe तो तीन लीटर पानी अंदर डालेगा, दूसरा वाला पांच लीटर बाहर निकाल देगा। ठीक है, अगर पूरा टैंक भरा हुआ है, ठीक है, पूरा टैंक अगर भरा हुआ है तो खाली करने का मतलब होता है कि पूरा टैंक भरा हुआ है, ये मान के चलना है आप लोगों को। ठीक है, तो पहला टैंक तो तीन लीटर अंदर डालेगा, दूसरा pipe, पहला pipe तो तीन लीटर अंदर डालेगा, दूसरा pipe पांच लीटर बाहर निकाल लेगा। तो एक घंटे में जब दोनों को खाली रखेंगे तो कितना पानी बाहर निकल जाएगा? दो लीटर पानी बाहर निकल जाएगा कि नहीं निकल जाएगा एक घंटे में? एक घंटे में दो लीटर पानी बाहर निकल जाएगा, तो तीस लीटर पानी कितनी देर में बाहर निकल जाएगा? पंद्रह घंटे में निकल जाएगा। जैसे कि मैंने बोला टाइम इज इक्वल टू क्या होता है? कैपेसिटी डिवाइड बाई क्या? एफिशिएंसी, यही होता है। नेक्स्ट चलते हैं फिर, चलो। Pipe A and B can fill a tank in twenty minutes. फिर बोला गया है while pipe C can empty it in, अच्छा एक सेकंड, एक सेकंड, दोनों का मिला के नहीं बोला है। Pipe A and B can fill a tank in twenty minute and thirty minute while pipe C can empty it in twenty four minute. तो अलग अलग बोला गया है। ए बीस मिनट में भरता है, बी तीस मिनट में भरता है, सी चौबीस घंटे में खाली कर देता है। सी चौबीस घंटे में खाली कर देता है तो माइनस लिख दिया। Three pipes open simultaneously in what time tank would be filled. कितनी देर में टैंक भर जाएगा? तो टोटल कैपेसिटी देखो कितनी है, एक सौ बीस मान लिया एलसीएम लेके। ये घंटे में छह लीटर पानी भरेगा, ये घंटे में चार लीटर पानी भरेगा, और ये वाला जो चौबीस है ये एक घंटे में कितना, पांच लीटर पानी निकाल देगा। तो आप मुझे बताइएगा एक घंटे में कितना पानी भरा गया? इसने छह लीटर भरा, इसने चार लीटर भरा, यानी दस लीटर भरा गया और पांच लीटर माइनस हो गया, यानी कि एक घंटे में कितना पानी भरा गया? सिर्फ पांच लीटर पानी भरा गया। एक घंटे में पांच लीटर पानी भर, एक सेकंड रुकिएगा, हम्म, पांच लीटर पानी भरा गया, तो एक सौ बीस लीटर पानी कितनी देर में भरा जाएगा? चौबीस मिनट में। घंटे नहीं है मतलब मिनट दे रखा है तो मिनट लिख दीजिएगा, ठीक है। बताओ भाई सेम टाइम एंड वर्क की तरह है कि नहीं है? अगर आपको टाइम एंड वर्क आता है तो ये क्वेश्चन कर सकते हो ना सभी लोग, चाहे कैसा भी difficult question time and work के जैसे बना के दे दे आपको, तो आप कैसा भी क्वेश्चन कर सकते हो pipe and cistern का। फिर भी हम लोग प्रैक्टिस करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर बढ़ते हैं। नेक्स्ट प्रश्न में क्वेश्चन ने बोला है तीन नल हैं A B C together can empty, can fill an empty cistern in ten minutes. तीनों मिलके दस मिनट में भर देते हैं, तो भाई ए बी सी तीनों मिलके कितने में भर देते हैं? दस मिनट में भर देते हैं। सेम टाइम एंड वर्क में भी ऐसे ही करते थे, अगर तीनों ने मिलके किसी काम को किया तो ऐसे लिखते थे। Tap A alone can fill in thirty minute, tap A जो है वो अकेला आप लोगों का तीस मिनट में भर देगा। उसके बाद में tap B alone can fill it in forty minute, तो टेप बी कितने मिनट में भर देगा? चालीस मिनट के अंदर भर देगा, ठीक है। How long will tap C alone can take fill in it, मतलब कितनी देर में भर देगा टैंक सी, मतलब वो जो भी टैप सी है, मतलब जो नलका है सी जिसको बोला गया है। अब मुझे बताओ टी कितनी देर में भरेगा, उसके लिए टाइम होता है। टाइम का मतलब capacity divide by efficiency. Capacity तो हमें एज्यूम कर लेंगे, एफिशिएंसी किसका चाहिए आपको, सी pipe द्वारा भरना है अकेले द्वारा, तो सी का एफिशिएंसी चाहिए कि नहीं चाहिए बताओ? सी का एफिशिएंसी चाहिए तो मैं इस प्रोसेस से सी का एफिशिएंसी निकालने का प्रयास करता हूँ। तो यहाँ से देखो भाई क्या माने इसका एलसीएम क्या माने, 120 मान लेना, 120। तो ये तो 12 मिनट में भर दिया भाई, मिनट ही बोल रहा है, घंटे बोल रहा है, मिनट बोल रहा है। ये भाई 4 लीटर भर देगा और ये 3 लीटर भर देगा, ठीक है। अब मुझे बताओ ए बी सी तीनों मिलके एक घंटे में 12 लीटर पानी भर रहे हैं, ए अकेला 4 लीटर भर रहा है, बी अकेला 3 लीटर भर रहा है, तो सी कितना भर रहा होगा? इस 12 में से एक मिनट में ए और बी मिला के 7 लीटर भर रहे हैं, तो बचा हुआ 5 लीटर कौन भर रहा है? सी भर रहा है कि नहीं भर रहा है? तो यहां से अगर मैं एफिशिएंसी की बात करूं तो ए बी सी की एफिशिएंसी आपके पास 12 है, ए की एफिशिएंसी आपके पास 4 है, वो बी की एफिशिएंसी 3 है, तो सी की एफिशिएंसी कितनी आ जाएगी? 5 आ जाएगी। सी की एफिशिएंसी कितनी आ जाएगी? 5 आ जाएगी। टोटल कैपेसिटी कितनी है? 120। इजी क्वेश्चन है, जैसा कि हमने same question time and work में किया था। आगे चलते हैं फिर। क्वेश्चन बोल रहा है pipe A and B can fill a tank in 15 minute and 20 minute while pipe C can empty it in 25 minute. Three pipes are started together in beginning for 10 minutes, then pipe C is closed. After what time tank would be filled. अब मुझे बताओ, हम लोग क्वेश्चन टाइम एंड वर्क में भी करते हैं, तो ए बी सी ने तीनों ने काम मिलके काम स्टार्ट किया, उसके बाद में ए छोड़ के भाग गया, सी छोड़ के चला गया, इस तरीके से हम लोगों ने किया था क्वेश्चन। वही काम यहाँ पे होना है। शुरू में भाई साहब ए भर सकता है 15 मिनट में, बी भर सकता है 20 मिनट में, सी कैन इम्प्टी इट, सी खाली करेगा भाई, सी खाली करेगा कितने में? 25 मिनट के अंदर। 3 पाइप्स, चलो बताओ एलसीएम क्या आएगा इसका? भाई मैथ्स के अंदर आपको लेवल का कुछ नहीं होता है, मैथ्स में आपको सब कुछ ही पढ़ना होता है, ठीक है। आप ये मान सकते हो हम आरआरबी पीओ और क्लर्क दोनों को पूरा टारगेट करके चल रहे हैं, ठीक है जी। हम्म, क्या हो गया?
एक बार कमेंट पढ़ लूँ मैं। अच्छा चलो कोई बात नहीं, सॉरी कोई बात नहीं। देखो इसका जो एलसीएम आएगा वो आपका 300 आ जाएगा, तो ये आपका 20 लीटर हो गया, ये आपका दो पंद्रह हो जाएगा, और ये आएगा आपका पच्चीस एक पचास, पच्चीस दोनों पचास, बारह आ जाएगा। ठीक है, इस तरीके से आपका आ गया कि एक घंटे में ये तो 20 और ये खाली कर रही है तो यहाँ पे माइनस लिखना है, और ये तीर है भाई, ठीक है, ये माइनस है बस, माइनस बारह। ठीक है, तो ये एक घंटे में 20 लीटर भर देगा, ये 15 लीटर भर देगा, और ये 12 लीटर को क्या कर देगा, खाली कर देगा। ठीक है, अब बोल रहा है कि फिर 10 मिनट बाद में यदि तीनों pipe को एक साथ खोला जाए और फिर 10 मिनट बाद में pipe सी बंद कर दिया जाए, तो अब मुझे बताओ 10 मिनट में कितना पानी भर जाएगा? 20 और 15 35 तो ये भरेंगे और 12 ये खाली कर देगा, यानी कि एक मिनट में कितना पानी भरा जा रहा है, 23 लीटर। तीनों pipe खोल देंगे तो एक मिनट में 23 लीटर भरा जा रहा है, तो 10 मिनट में कितना भरा जाएगा, 230 लीटर। 10 मिनट तो ये हो गई। अब बच्चा कितना पानी भरना है हमें, 70 लीटर और भरना है। अब 10 मिनट बाद में सी को बंद कर दिया भाई, सी को बंद कर दिया, तो बोल रहे तो टैंक भरने में कितना समय लगेगा, सी को बंद कर दिया अब 10 मिनट बाद में, इसका मतलब खाली तो होगा ही नहीं, एक मिनट में कितना भरा जाएगा, अब सी तो खाली होने वाला तो बंद कर दिया, तो एक मिनट में कितना भरा जाएगा, 20 प्लस 15 35, तो 70 लीटर कितनी देर में भरा जाएगा, 2 मिनट में भरा जाएगा। तो टैंक कितनी देर में भरा गया भाई टोटल मिला के, 10 मिनट तो ये और 2 मिनट ये, पूरा टैंक 12 मिनट में भरा गया है। और रिमेनिंग अगर पूछता तो, रिमेनिंग पूछता तो 2 मिनट ही आंसर हो जाता। ठीक है सर जी, 70 बताओ, 230 लीटर टैंक भर चुका है, टोटल 300 लीटर है, 300 में से 230 माइनस कर दिया, 70 आ गया। सेम टू सेम भाई, टाइम एंड वर्क है, कुछ भी अलग नहीं है। चलो next question, A B C are three pipes connected to a tank, A and B together fill a tank in 6 hour, B and C together fill a tank in 10 hours, A and C together fill the tank in 12 hours. In how much time A B C fill up the tank together? Time and work में सेम प्रश्न किया था ऐसा, ठीक है, वही यहाँ पे करना है। ए और बी मिलके कितनी देर में भर दे रहे हैं, 6 घंटे में। बी और सी मिलके कितनी देर में भर दे रहे हैं, 10 घंटे में, सब भर रहे हैं यहाँ पे। ए और सी मिलके 12 घंटे में भर दे रहे हैं, ये लो।
<coughs> सॉरी, तो यहाँ पे एलसीएम आ जाएगा 120, 20, 120 की जरूरत ही नहीं है, 60 ही आ जाएगा। यहाँ पे एलसीएम आ जाएगा 60, तो ये 10, 6 और 5 हो गया। अब देखो ये दोनों मिलके एक घंटे में इतना भर रहे हैं, ये दोनों मिलके यहाँ पे ये भर रहे हैं, एक दोनों, तो अगर मैं सबको जोड़ूंगा तो ए दो बार आएगा, बी दो बार आएगा, सी दो बार आएगा। तो ये बताओ मतलब two A plus B plus C आएगा कि नहीं आएगा? दो A plus B plus C मिला के एक घंटे में कितना भर रहे हैं? दस छः सोलह और पाँच, इक्कीस लीटर टैंक को भर रहे हैं कि नहीं भर रहे हैं बताओ? तो ए बी सी तीनों मिलके कितनी, कितना भरेंगे एक घंटे में? दो, यानी दस पॉइंट पाँच। तो ए बी सी की तीनों की एफिशिएंसी कितनी आ गई? दस पॉइंट पाँच आ गई। तो तीनों मिलके कितनी देर में भरेंगे? दस पॉइंट पाँच से डिवाइड कर दो इसको। देखो ये पॉइंट हटा दो, ऊपर चला गया, पाँच से काट दो, इक्कीस, एक सौ बीस, इक्कीस पंजो एक सौ पाँच, इक्कीस पंजो एक सौ पाँच, कितना बचा? पंद्रह बचा और इक्कीस बचा नीचे, तीनों पंजो पंद्रह, तीनों सात इक्कीस, तो पाँच सही पाँच बटा सात आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। इस क्वेश्चन को आप करने का एक बार प्रयास करो, फिर मैं कराता हूँ। तो आप लोग करते रहो, मैं यहाँ पे बेसिक बेसिक सी चीज़ें लिख देता हूँ। सात घंटे, वेरी गुड साक्षी, चलो आ जाओ। Two pipes can separately fill a tank in ten hours and fifteen hours. दस घंटे पंद्रह घंटे में ए और बी मान लिए हमने उस पाइप्स को, ठीक है। Both the pipes are open to fill the tank, दोनों पाइपों को एक साथ टैंक को भरने के लिए खोल दिया गया है, ठीक है। When the tank is one sixth full, जब टैंक एक बटा छः भर गया, एक बटा छः भरने का मतलब तीस लीटर तो टैंक की टोटल कैपेसिटी है, उसका एक बटा छः भर गया, यानी कितना भर गया है? पांच लीटर भर चुका है। भर गया कि नहीं भर गया? तो आपको सबसे पहले देखना है कि पांच लीटर भर गया है, कितनी देर में भरेगा भाई पांच लीटर बताओ?
एक घंटे में भरेगा कि नहीं भरेगा? देखो एक घंटे में पाँच लीटर ही तो भर रहे हैं, तो ये कितनी देर में भर रहा है? एक घंटे में भर रहा है कि नहीं भर रहा है? पाँच बटा पाँच कर लेना, ठीक है, एक घंटे में भर रहा है। उसके बाद में इतना टैंक भरा जा चुका है, उसके बाद में नई चीज हो रही है भाई, इतना टैंक भरा जा चुका है, टैंक कितना बचा हुआ है भरना अभी? पच्चीस लीटर बचा हुआ है, इतना तो भर चुका है पांच लीटर। तो अब आगे आ जाओ, when the tank is one sixth full, यानी कि इतना भर चुका है, a leakage develops in the tank, यानी कि इतना भरने के बाद में लीकेज डेवलप हुआ है, through which one sixth of the water supplied by both pipes, दोनों pipe जितना पानी सप्लाई कर रहे हैं उसका वन सिक्स्थ पार्ट लीक आउट होने लग गया। मतलब पहले एक घंटे में कितना पानी जा रहा था? पांच लीटर पानी जा रहा था, जा रहा था नहीं जा रहा था? अब एक छेद हो गया, उसकी वजह से जितना पानी दोनों pipe डाल रही है एक घंटे में उसका एक बटा छह निकल जा रहा है, यानी कि इसका एक बटा छह यानी पांच बटा छह निकल जा रहा है। छह पंजो तीस, पच्चीस बटा छह आ गया कि नहीं आ गया? तो अब एक घंटे में कितना पानी भरा जा रहा है? पच्चीस बटा छह लीटर भरा जा रहा है कि नहीं भरा जा रहा है बताओ? नई एफिशिएंसी आ गई कि नहीं आ गई? अब एक घंटे में पच्चीस बटा छह लीटर पानी भरा जा रहा है लीकेज होने के बाद में। तो एक घंटे में यानी कि ये नई एफिशिएंसी आ गई है एक तरीके से। तो बचा हुआ तो बोल रहा है कि what is the total time fill the tank, total time tank कितने टोटल टाइम में भरा गया। तो टैंक का पांच लीटर तो पहले ही भरा भर चुका था लीकेज वीकेज होने से पहले, लीकेज होने के बाद की बात है ये तो एफिशिएंसी। तो लीकेज होने के बाद में कितना लीटर बचा हुआ है पानी? पच्चीस लीटर टैंक और भरना था हमें। अब पहले तो एक घंटे में पांच लीटर भरा जा रहा था, अब एक घंटे में पच्चीस बटा छह लीटर ही भरा जा रहा है। तो टोटल पच्चीस लीटर भरना है और एक घंटे में कितना भरा जा रहा है? पच्चीस बटा छह। अरे भाई टाइम क्या होता है? कैपेसिटी, यानी कि कितना टैंक भरना है डिवाइड बाई एफिशिएंसी। तो नई कैपेसिटी आ गई, पच्चीस लीटर भरना था मुझे और डिवाइड बाई एफिशिएंसी, तो ये आपका आ जाएगा छह घंटे। छह घंटे तो छेद होने के बाद में लग गए और एक घंटा देखो पहले लग गया था। टोटल मिला के कितने हो गए? छह प्लस एक सात घंटे। उम्मीद करता हूँ समझ में आया होगा, है ना। चलो ऐसा एक क्वेश्चन मैं आपको होमवर्क के लिए दूंगा, आगे आएगा। क्वेश्चन बोला है two pipes A and B can fill a tank with water thirty minutes and forty five minutes respectively. The third pipe C can empty tank in thirty six minute. First A and B are open for twelve minutes, C is open total time in which the tank will be filled up each. ये क्वेश्चन कौन कौन कर सकता है? बहुत इजी क्वेश्चन है यार, फिर भी मैं करा देता हूँ। देखो ए तीस मिनट में भर सकता है। आपके लिए इजी हो गया, पहले इजी नहीं था लेकिन अब इजी हो चुका है क्योंकि मैं अपन अपन कर चुके हैं। ये दोनों तो भरेंगे pipe, सी क्या करेगा, खाली करेगा, ठीक है। सी कितना खाली करेगा, माइनस थर्टी सिक्स खाली करेगा। एलसीएम कितना आएगा, एक सौ अस्सी आएगा। ये छः, ये चार और ये पाँच। ये क्या करेगा, खाली करेगा भाई, ठीक है, ये माइनस है। इसके बाद में क्वेश्चन क्या बोल रहा है, First A and B are opened, पहले ए और बी खोली गई, after twelve minute C is opened, ठीक है। तो ए और बी शुरू के बारह मिनट खोली गई, तो शुरू के बारह मिनट में कितना पानी भरा जाएगा, ए और बी कितना भर देंगे, चार और छह दस, एक मिनट में, तो बारह मिनट में कितना भर देंगे, एक सौ बीस लीटर। कितना लीटर पानी बच जाएगा फिर, फिर भरना, साठ लीटर बच जाएगा, क्योंकि एक सौ बीस लीटर तो हम लोग भर चुके हैं, एक सौ अस्सी में से एक सौ बीस माइनस कर दो। अब बोल रहा है अब सी को भी ओपन कर दिया गया, ठीक है। Total time in which the tank will be filled up each, total time कितनी देर में टैंक भरेगा, अब साठ लीटर बच गया। अब जब ये साठ लीटर बचा है तब आप लोगों का सी pipe भी खुल चुका है। अब मुझे बताओ, अब सी pipe खाली करेगा तो पहले छह और चार दस भर रहे थे, लेकिन अब खाली भी होने लग गया पांच लीटर एक, एक मिनट के अंदर। तो एक मिनट में ओवरऑल पानी भरा कितना जाएगा, अब पांच लीटर ही भरा जाएगा। तो ये कितना आ गया बारह मिनट में। बताओ बारह मिनट में टोटल टैंक भर गया कि नहीं भर गया, ठीक है, बचा हुआ बारह मिनट, तो टोटल टैंक को भरने में बारह मिनट ये लग गए, बारह मिनट ये लग गए, तो टोटल कितने मिनट लग गए, चौबीस मिनट लग गए। समझ में आ गया? ऐसे क्वेश्चन ही आएंगे अगर कोई आएगा तो। ये प्रश्न हो गया भाई होमवर्क, एक बटा छह जैसा है ये, ठीक है ना। आंसर दे दूं, कितना आंसर आ रहा है इसका, सोलह घंटे, ठीक है जी। सेम क्वेश्चन है, आप लोग ट्राई कीजिएगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। तीन pipe ए बी सी एक टंकी को छह घंटे में भर सकते हैं, दो घंटे एक साथ कार्य करने के बाद सी को बंद कर दिया गया, ए और बी होज को आठ घंटे में भरते तो ज्ञात कीजिए कि इस pipe को होज भरने में कितना समय लगेगा। अब देखो भाई ऐसा प्रश्न आ जाएगा, टोटल कैपेसिटी है क्या इसमें, कुछ है?
देखो इसमें कैपेसिटी नहीं है हमारे पास में, दिक्कत ये होती है। देखो एक क्वेश्चन ये बोल रहा है, एक कलर चेंज करते हैं इसका। तीन pipe ए बी सी एक टंकी को छः घंटे में भर सकते हैं। दो घंटे एक साथ कार्य करने के बाद सी को बंद कर दिया जाता है और ए और बी होज को आठ घंटे में भरते हैं, मतलब बची हुई होज को। तो ज्ञात कीजिए कि pipe को होज भरने में समय कितना लगेगा। Three pipes A B C can fill a cistern six hours. After working together for two hours C is closed and A B filled the cistern in eight hours. Then find the time which the cistern can be filled by pipe C. Pipe C द्वारा अकेले कितने भरेंगे? तो देखो भाई यहाँ पे हमारे पास में एफिशिएंसी भी नहीं पता है, तो यहाँ पे सिर्फ हमारे पास में ये पता है ए बी सी तीनों मिलके छह घंटे में भर सकते हैं। और कुछ पता है नीचे जिसका एलसीएम मान के करेंगे हम लोग? नहीं पता है ना, तो कैपेसिटी आप कुछ भी मान लिया करो, इसका मल्टीपल ही मानना, जैसे साठ मान लिया, छह सौ मान लिया, एक सौ बीस मान लिया, जैसे भी क्वेश्चन के हिसाब से आसानी हो। तो यहाँ पे मैं एक बार साठ मान के देखता हूँ, अगर कैलकुलेशन में पॉइंट्स आएगा तो मैं बदल भी दूंगा फिर आगे जाके। तो एक बार मैंने कैपेसिटी मान ली साठ, साठ कैपेसिटी मान ली, तो A plus B plus C कितनी एक घंटे में कितना भरेंगे, दस लीटर भरेंगे कि नहीं भरेंगे? ये दस लीटर पर ओवर पानी भरेंगे दस लीटर एक घंटे में, इनकी कैपेसिटी दस लीटर हो जाएगी तीनों की मिला के। अब देखते हैं आगे क्या बोल रहे हैं। After working together for two hours, दो घंटे तक इन्होंने काम किया साथ में, दो घंटे में ये कितना पानी भर देंगे, बीस लीटर भर देंगे कि नहीं भर देंगे दो घंटे में? और दो घंटे में बीस भरने के बाद में बचेगा कितना, चालीस लीटर बचेगा। ठीक है, दो घंटे में बीस लीटर भर दिया, दो घंटे में बीस लीटर भरा तो बीस लीटर भर दिया। अब बोल रहा है सी को क्लोज कर दिया अब, और ए और बी ही भर रहे हैं Cistern एट ओवर, तो बचा हुआ पानी जो ये चालीस लीटर पानी है वो किसने भरा है, ए और बी ने भरा है। कितनी देर में, आठ घंटे में। ए और बी मिलके आठ घंटे में चालीस लीटर पानी भर सकते, तो एक घंटे में कितना भरेंगे, पांच लीटर। बताओ ये ए और बी की कैपेसिटी आ गई कि नहीं आ गई, बताओ। कैपेसिटी मतलब एफिशिएंसी। तो ए और बी मिला के एक घंटे में पांच लीटर पानी भर सकते हैं, और ए बी सी तीनों मिला के दस लीटर भर सकते हैं, तो सी अकेला एक घंटे में कितना भरेगा बताओ? ये दस लीटर है ना, सी अकेला एक घंटे में कितना भरेगा, पांच लीटर पर ओवर भरेगा कि नहीं भरेगा बताओ? कुछ भी मान के कर सकते हो, पांच लीटर पर ओवर भरेगा। ठीक है, तो अब बोला कि सी अकेला कितनी देर में pipe को भर देगा, तो साठ लीटर है टोटल कैपेसिटी और पांच लीटर भर रहा है एक घंटे में, तो बारह मिनट, बारह घंटे रे। ठीक है, तो जब भी ऐसा क्वेश्चन आए तो कैपेसिटी को कुछ भी मान लेना। यहाँ पे मैं नहीं होता कैलकुलेशन तो एक सौ बीस भी मान लेता। अरे समझ में आ रहा है ना?
है ना, समझ में आ रहा है सभी को? ठीक है, देखो कुछ भी नहीं किया, शुरू में कैपेसिटी साठ मान ली, इसकी कैपेसिटी साठ मान ली तो ये छह घंटे में भर रहे हैं, इसका मतलब इन तीनों की मिला के एफिशिएंसी कितनी आ गई, दस लीटर एक घंटे में भरेंगे ये। अब ये दो घंटे तक चले, यानी इन्होंने बीस लीटर पानी भर दिया, बचा पानी चालीस लीटर, ये लो चालीस लीटर भरा। अब ये बोल रहे हैं कि ये चालीस लीटर पानी ए और बी मिला के आठ घंटे में भर रहे हैं, तो ए और बी आठ घंटे में चालीस लीटर भर रहे हैं, तो एक घंटे में कितना भरेंगे, पांच लीटर भरेंगे, यानी कि ए और बी की एफिशिएंसी आ गई। एक घंटे में कितना पानी भर रहे हैं, एक घंटे में जितना पानी भरेंगे वही एफिशिएंसी है। तो तीनों मिला के एक घंटे में दस लीटर पानी भर रहे हैं और ए और बी पांच लीटर भर रहे हैं, तो बच्चा सी ने कितना भरना है एक घंटे में, पांच लीटर भरना है सी ने, तो साठ बटा पाँच बारह घंटे। नेक्स्ट प्रश्न, अब ये टाइमिंग वाले क्वेश्चन आ जाते हैं, इसमें ज़्यादा कोई खास बात है नहीं, लेकिन फिर भी एक बार करा देता हूँ, नहीं तो आप बोलोगे सर ये टाइमिंग वाला प्रश्न तो हमने क्लास में किया ही नहीं। चलो, four pipes A B C D can fill a cistern in बीस पच्चीस चालीस पचास घंटे, ठीक है। तो A B A B C D कितने भाई, बीस पच्चीस चालीस पचास, टोटल कैपेसिटी कितने हो जाएगी एलसीएम, दो सौ दस आठ पाँच और चार, भर रहे हैं सारे के सारे, ठीक है। तो ये कैपेसिटी हो गई। अब आगे बढ़ रहे हैं भाई, क्वेश्चन ने बोला कि the first pipe A was open at six seven, तो ए को छह बजे खोला गया, ठीक है, बी को आठ बजे खोला गया, सी को नौ बजे खोला गया और डी को दस बजे खोला गया, ठीक है। When will the cistern be full, cistern full कितनी देर में हो जाएंगे। अब देखो जो लास्ट वाला टाइम होता है ना, वहां पे ले आओ सभी को, लास्ट वाले टाइम पे ले आओ सभी को, ठीक है। ए को छह बजे खोला तो ए एक घंटे में कितना भर रहा है, दस लीटर भर रहा है, बी आठ लीटर भर रहा है और ये पांच लीटर भर रहा है, चार लीटर भर रहा है एक घंटे में। अब मैं सबको दस बजे लेके आ रहा हूं, दस बजे तक, दस बजे तक ए कितना भर देगा, चार घंटे चलेगा कि नहीं चलेगा? दस बजे तक ए चार घंटे चल के कितना भर देगा, चालीस लीटर पानी भर देगा। बी दस बजे तक चलेगा यानी दो घंटे चलेगा, कितना भर देगा, सोलह लीटर पानी भर देगा। सी एक घंटे चलेगा नौ से दस, यानी कि कितना भर देगा, पांच लीटर पानी भर देगा। डी तो दस बजे खुला ही है अभी, तो दस बजे तक लेके गया, ये हो गया छप्पन और पांच इकसठ, इकसठ लीटर पानी भरा जा चुका है भाई। कितने बजे तक, दस बजे तक। एक जो मैक्सिमम टाइम है वहां तक ले आओ। बचा कितने लीटर टाइम, एक सौ उनचालीस।
एक सौ उनचालीस लीटर पानी बच गया भाई, भरना है। अब 10 बजे बाद में बताओ सारी की सारी एक साथ चल रही हैं कि नहीं चल रही हैं? टाइम डिफरेंस क्या टाइम, अच्छा टाइम डिफरेंस कर देंगे रिपीट, यहां तक समझ में आ गया ना। ये मतलब देखो भाई, ए ने 6 बजे चालू हुआ तो 10 बजे तक 4 घंटे चलेगा ये, तो एक घंटे में 10 लीटर भर रहा है तो 4 घंटे में 4 लीटर, लीटर भर दिया। बी एक घंटे में 8 लीटर भर रहा है, 8 बजे चलाया इसको तो 10 बजे तक 2 घंटे चल गई यानी 16 लीटर भर दिया। सी 9 बजे चली तो 10 बजे तक कितना लीटर भर देगी, एक घंटे में 5 लीटर भर रही है तो 5 लीटर भर दी। टोटल मिला के 10 बजे तक इकसठ, इकसठ लीटर पानी भरा जा चुका है तो एक सौ उनचालीस लीटर बच गया। अब 10 बजे सारी की सारी नलें खुली हुई हैं, क्योंकि पहले ए को भी खोल चुके, बी को खोला, फिर सी को खोला, फिर डी खोल को खोल दिया 10 बजे। 10 बजे बाद में सभी नल एक साथ पानी भरेंगे तो कितना भर रहे हैं, 10 और 8 18 और 5 23 और 4 27, ये लो। तो एक सौ उनचालीस लीटर पानी भरना है और 27 लीटर एक घंटे में भरा जाएगा, तो एक सौ उनचालीस लीटर कितने देर में भरा जाएगा बताओ? कुछ कट पिट रहा है, 3 से कट रहा है क्या? 3 से भी नहीं कट रहा, पॉइंटों में आएगा ये आंसर ही है। करो इसको डिवाइड, सत्ताईस पंजो सौ, सत्ताईस पंजो एक सौ पैंतीस, ठीक है, तो 5 घंटे हो गए टोटल, फिर 4 बचा तो 5 सही चार बटा सत्ताईस है ना, तो 5 घंटे और चार बटा सत्ताईस घंटे, तो चार बटा सत्ताईस घंटे को मिनट में बदल दो। एक सेकंड रुकना भाई। टैंक भरने में कितना समय लगेगा या टाइम पूछा है हमसे, पूछा क्या गया है? चलो एक बार हम निकालते हैं, इसको 60 से मल्टीप्लाई कर दो आप, ये तो आ ही नहीं रही मिनट पूरी मिला के। सर 3 घंटे तक नहीं चलेगा मतलब?
दस बजे से लेके पाँच घंटे समझ गए, लेकिन ऑप्शन में आंसर ही नहीं है ना। चलो देखते हैं फिर, ये एग्जैक्टली नहीं कट रहा, देखो इसको नाइन मिनट मान सकते हो आप अप्रोक्सीमेटली, ठीक है, अप्रोक्सीमेटली नाइन मिनट कुछ सेकंड आएंगे, तो यहाँ से आपका अप्रोक्सीमेटली आंसर निकाल देना पाँच घंटे नौ मिनट। अब दस बजे बाद में सुबह पाँच घंटे नौ मिनट अगर उसमें जोड़ दोगे तो बारह और तीन बज गए, यानी कि तीन बज के नौ मिनट पीएम, एएम तो होता ना, पीएम हो जाए, दोपहर हो जाएगी। तो ये है ना ऑप्शन हमारे पास में, मैंने सोचा ये एएम है, ये पीएम ही तो है, सही है। अरे ना लेको टाइम ही तो भरना है हमें, ठीक है भाई। दस बजे बाद में पाँच घंटे, पाँच से चार बटा सत्ताईस घंटे लगे हैं। चलो एक बार मैं रिपीट कर रहा हूँ पूरे कॉन्सेप्ट को, ध्यान से समझो, ठीक है। पूरे कॉन्सेप्ट को एक बार रिपीट कर रहा हूं मैं, ठीक है। बीस, पच्चीस, चालीस और पचास घंटे हैं, तो इस तरीके से हमने निकाल दिया। अब pipe ए को छह बजे खोल दिया, pipe बी को आठ बजे खोल दिया, pipe सी को नौ बजे और pipe डी को दस बजे खोल दिया। तो सबको पहले एक टाइम पे लेके आओ ऐसे क्वेश्चन में कि जब आपको भरना है pipe को दस बजे तक, तो ए दस बजे तक जब आएगा तो कितना पानी भर चुका होगा, चार घंटे। चार घंटे में चालीस लीटर ए भर चुका होगा। बी आठ बजे से दस बजे तक दो घंटे चलेगा, तो बी एक घंटे में आठ लीटर, दो घंटे में सोलह लीटर। सी पांच लीटर भरेगा, तो टोटल मिला के ना दस बजे तक इकसठ लीटर पानी भर जाएगा। दस बजे बाद में बचेगा कितना पानी, एक सौ उनचालीस लीटर ही बचेगा। अब एक सौ उनचालीस लीटर पानी दस बजे बाद में सारी पाइपें मिलके साथ में भरेंगी, ठीक है। तो सबको जोड़ दिया और उसका डिवाइड कर दिया इसमें। जब इसको सोल्व किया तो ये पांच घंटे नौ मिनट आ जाएगा, यानी कि दस बजे बाद में पांच घंटे नौ मिनट तक और चली pipe, तो पांच घंटे दस बजे बाद में पांच घंटे जोड़ोगे तो यानी तीन बज गए और नौ मिनट और तीन बज के नौ मिनट दोपहर में। सर ए चार घंटे कैसे? अरे न को छह बजे चालू किया था, दस बजे तक चलेगा, पहले दस बजे तक ले आए ना, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, टाइम के क्वेश्चन में वही है, बस टाइम है बस और कुछ नहीं है। चलो नेक्स्ट प्रश्न करो। आकाश कश्यप जी फोर्टी सिक्सटीन एंड फाइव, यार एक बात बताओ मुझे, छह बजे से लेके कितनी बार बोल चुका हूँ, छह बजे से लेके दस बजे तक चार घंटे ए नंबर pipe चली है, तो एक घंटे में दस लीटर भर रही है तो चार घंटे में चालीस लीटर, बी वाली एक घंटे में आठ लीटर भर रही है तो वो दो घंटे चल रही है तो सोलह लीटर, ये एक घंटे चल रही है तो पाँच लीटर।
चलो भाई, ऐसे थोड़ा कभी हो जाऊं तो ऐसे टेंशन मत लिया करो, पूछ लिया करो, फिर भी डरना नहीं है, ठीक है। There are 3 filling pipes, each capable of filling is cistern alone in 8 minutes. 3 pipe है जो भर रही हैं, ठीक है, capable of filling a cistern alone in 8 minutes and, तो मतलब 3 pipe हैं, तीनों pipe 8-8 मिनट में भर सकती हैं, अकेले अकेले चालू की जाए तो, ठीक है। And 2 emptying pipe each capable of emptying the cistern in 10 minutes. 2 खाली करने वाली pipe है, हर एक pipe 10-10 मिनट में खाली कर सकती है। हर एक फाइल, ए, मतलब कितने में खाली कर सकती है, हर एक जो pipe होगी वो 10-10 मिनट के अंदर खाली कर सकती है। अब क्वेश्चन बोल रहा है all pipes are open together and as result tank filled in 7 litre of water per minute. सभी को एक साथ खोल दिया गया और टैंक 7 लीटर पर मिनट पानी भर रहा है। Find the capacity of the tank. अब देखो कैपेसिटी आप एज्यूम करते हो, आपको यहाँ पर भी एज्यूम करना है। क्या एज्यूम करूं मैं कैपेसिटी, इन सबका एलसीएम क्या है 40, तो ये 5 5 5 4 और 4, बताओ। तो इन सबको अगर मैं मिलाऊं तो एक घंटे में कितना पानी भरा जा रहा है, ये माइनस खाली करनी है ना, एक घंटे में कितना पानी भरा जा रहा है, 5 या 15 माइनस 8 कितना भरा जा रहा है, अरे 7 लीटर ही भरा जा रहा है कि नहीं भरा जा रहा है एक घंटे में, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बोल रहा था 7 लीटर ही, तो मेरा भी 7 लीटर आ रहा था, तो 7 लीटर को 7 लीटर रखने के लिए कितने से मल्टीप्लाई, 1 से, तो कैपेसिटी भी मेरी 40 थी तो उसको भी 1 से मल्टीप्लाई 40 लीटर। अगर मान लो यहाँ पे 7 नहीं आता तो मैं क्या करता, अगर यहाँ पे 7 नहीं आता तो मैं इसको 7 बनाता। फिर मान लो यहाँ पे 70 आ जाता, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे 70 आ जाता, ये मान लो सारा जोड़ने पे, तो इस 70 को फिर मैं क्या करता, 1/7 से मल्टीप्लाई करके 7 बनाता, 1/10 से। फिर इस 40 को भी मैं 1/10 से मल्टीप्लाई करता, तो फिर कैपेसिटी कितनी आती, 4 लीटर। लेकिन संयोग बस यहाँ पे 7 लीटर आ रहा है ऑलरेडी, ठीक है, ठीक है जी। सर 40 कहाँ से आया भाई साहब, एलसीएम ले लिया, ये भी नहीं समझ में आ रहा क्या तीनों पांचों का टोटल कैपेसिटी एलसीएम लेके मानते हम लोग। पूजा जी वही तो है, 3 पाइपें 8-8 मिनट में भर सकती हैं अकेली, 2 पाइपें अकेले अकेले 10-10 मिनट में खाली कर सकते हैं, लैंग्वेज ही तो चेंज किया है, ठीक है जी। अरे किस किस का एकदम सही चल रहा है क्लास बताना एक बार प्रवीण प्रवेश जी को।
चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। एक टैंक के नीचे वाले भाग में एक छेद है जो टैंक को छह घंटे में खाली कर सकता है। एक नल चार लीटर प्रति मिनट की दर से टैंक को भरता है, यानी कि नल की क्या दी हुई है, एफिशिएंसी दी हुई है। ये जो रेट होती है ना, ये एफिशिएंसी मान के चलो एक तरीके से, ठीक है, कि चार लीटर एक मिनट में भर सकता है। यदि दोनों नलों को खोल दिया जाए तब टैंक आठ घंटे में खाली हो जाता है। तो टैंक की क्षमता ज्ञात करो। देखो दोनों नल मान लेते हैं कि ए नल pipe भरने वाला है और बी नल खाली करने वाला है, तो दोनों को जब भर देंगे तो टैंक आठ घंटे में खाली हो जाता है। चलो भाई आठ घंटे में दोनों ने मिलके क्या कर दिया, खाली कर दिया, यानी कि माइनस आठ, ठीक है। अब बोल रहा है कि एक टैंक के नीचे वाले में एक छेद है जो कि छह घंटे में खाली कर सकता है, ठीक है। तो मान लेते हैं कि बी छेद है, तो बी कितने देर में खाली कर सकता है, छह घंटे में खाली कर सकता है। अरे बताओ भाई, मान लेते हैं कि एक pipe है वो तो मान लेते हैं ए तो pipe है भरने वाला और बी वो छेद है, तो दोनों को जब खोला गया तो आठ घंटे में उन्होंने खाली कर दिया कि नहीं कर दिया टैंक को, तो मैंने माइनस आठ घंटे लिख दिया। अब बोल रहा है कि जो वो छेद था वो छह घंटे में खाली कर सकता है, तो बस लैंग्वेज अलग है, तो बी अकेला माइनस छह, यही है ना, ठीक है। तो अब दोनों का एलसीएम ले लो, अड़तालीस चौबीस ही हो जाएगा, अड़तालीस क्यों ले, ट्वेंटी फोर। तो ये तीन लीटर खाली करेगा, ये कितना, चार लीटर खाली करेगा। बताओ ए और बी मिलके तीन लीटर खाली कर रहे हैं और बी अकेला ही चार लीटर खाली कर रहा है। इसका मतलब ए साथ में एक लीटर भर रहा था कि नहीं भर रहा था, तो बी चार लीटर खाली कर रहा है, फिर भी दोनों का मिला के चार तीन लीटर ही खाली हो रहा है। इसका मतलब ए भर रहा था एक लीटर। बताओ ए की कैपेसिटी एक लीटर टैंक भरने की है कि नहीं है? ए की कैपेसिटी इतने लीटर भरने की है। अब देखना ध्यान से आगे, लेकिन क्वेश्चन में मुझे क्या दिया गया है, एक नल चार लीटर प्रति मीटर की दर से टैंक को भरता है, तो वो नल का जो मुझे कैपेसिटी या फिर जो एफिशिएंसी चार लीटर दिया गया है, लेकिन मेरे पास कितना आया है, एक ही आया है, लेकिन एक ना हो के कितना है, चार है, तो चार से मल्टीप्लाई। टैंक की क्षमता ज्ञात करो भाई, चौबीस को भी चार से मल्टीप्लाई। एक मिनट, ये क्या दे रखा है, मिनट दे रखा है ना, चार लीटर एक मिनट में भर सकता है, और ये क्या है, घंटे है, ये आठ घंटे और छह घंटे थे ना, तो एक लीटर पर घंटे में भर रहा है, ठीक है, एक लीटर पर घंटे में भर रहा है।
एक सेकंड रुकना। यहाँ पे मिनट दिया हुआ है, यहाँ पे घंटे दिए हुए हैं, ये भी घंटा आएगा, ये भी घंटे दिए हुए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ए की जो कैपेसिटी आ गई थी वो एक लीटर पर ओवर आ गई थी, लेकिन मुझे चार लीटर पर मिनट दे रखा है, तो चार लीटर एक मिनट में दे रखा है, तो एक घंटे में कितना भरेगा, दो सौ चालीस लीटर पर ओवर हो गया कि नहीं हो गया, ठीक है। तो ये एक लीटर पर नहीं होगी, ये कितना है, दो सौ चालीस लीटर पर ओवर। कितने से मल्टीप्लाई, दो सौ चालीस से। इस चौबीस को जो कैपेसिटी है इसको भी दो सौ चालीस से मल्टीप्लाई कर दो। चौबीस चौबीस का वो क्या होता है भाई, स्क्वायर क्या होता है, मल्टीप्लाई करो, पाँच सौ छिहत्तर होता है कि नहीं होता है। ये प्रश्न ईमानदारी से बता दो किस किस को समझ में आ गया। मैं दो बार और बता दूंगा, मुझे कोई दिक्कत ही नहीं है, रिपीट कर दो। अभी देखना ध्यान से, इधर देख लेना, ठीक है, ध्यान से देखना। और जिनको समझ में आ गया ना वो ये से मैं सोचना है कि क्यों बता रहे हैं सर, जिनको नहीं आया उनको बताने दो। देखो इस क्वेश्चन में वही सब कुछ है जो आपको आता है, बस लैंग्वेज कुछ अलग तरीके से देती है। कैसे लैंग्वेज दे दी, एक टैंक के नीचे वाले भाग में एक छेद है, तो छेद को तो मैंने बी मान लिया, ठीक है, जो छह घंटे में खाली कर सकता है। तो जो छेद बी है वो कितनी देर में खाली कर रहा है, माइनस छह खाली कर रहा है, इसलिए माइनस लिखा। फिर बोल रहा है कि एक नल चार लीटर प्रति मिनट की दर से, तो वो नल मैंने मान लिया ए, तो ए का मुझे एफिशिएंसी कितना दिया हुआ है, चार लीटर पर मिनट, ऑलरेडी गिवन है ये, ठीक है। टैंक को भरता है, यदि दोनों नलों को खोल दिया जाए तो दोनों नल यानी ए और बी दोनों मिला के, एक तो वो छेद हो गया और दोनों दोनों हो गए, दोनों को खोल दिया जाए तो टैंक आठ आठ घंटे में खाली हो जाता है, यानी कि माइनस आठ, दोनों को एक साथ खोल देंगे तो एलसीएम लिया चौबीस लीटर मैंने कैपेसिटी मान ली, ये तीन लीटर खाली कर रहा है, चार लीटर खाली कर रहा है। बताओ बी अकेला चार लीटर खाली कर रहा है और ए और बी दोनों मिला के एक घंटे में तीन लीटर ही खाली कर रहे हैं। इसका मतलब ए भर रहा है, बी तो चार लीटर खाली कर रहा है और दोनों को खोल दिया तो तीन लीटर ही खाली हुआ, इसका मतलब एक लीटर बी ने भर दिया उतनी देर में। अब ये सारी कैलकुलेशन किस में चल रही थी, घंटे में चल रही थी। इसका मतलब ए की जो एफिशिएंसी है इस इक्वेशन से मैंने निकाल दी कि ए की जो एफिशिएंसी है वो एक लीटर पर ओवर है, एक लीटर पर ओवर भर रहा है। और यहां से कैपेसिटी कितनी है, चार लीटर पर मिनट, मतलब एक घंटे में कितना भरेगी, दो सौ चालीस लीटर पर ओवर। अब पिछले वाले क्वेश्चन के अंदर ये बाई चांस सात लीटर आ गया था और यहाँ पे जो कैपेसिटी है वो बाई चांस कितनी आई है, एक लीटर पर ओवर आई है, लेकिन मुझे कितनी बनानी है, दो सौ चालीस लीटर पर ओवर। तो इस तरह से मल्टीप्लाई कर दिया तो कैपेसिटी को भी उतने से मल्टीप्लाई कर दिया। I hope समझ में आ गया होगा।
अब बताओ, अल्टरनेट डेज वाला क्वेश्चन सिखाया था मैंने आप लोगों को वर्क एंड टाइम में, टाइम एंड वर्क में अल्टरनेट डेज वाला क्वेश्चन सिखाया था, सेम क्वेश्चन है। देखो, एक खाली टैंक को pipe ए चार घंटे और pipe बी छह घंटे में भर सकते हैं। तो ए तो चार घंटे में भर सकता है और pipe बी कितने घंटे में, छह घंटे में भर सकता है। दोनों का एलसीएम ले लो चौबीस, तो ये पाँच और ये चार, ठीक है, पाँच नहीं ये छः और चार, इसका इतना क्या बारह ही मान लो ना, एलसीएम बारह मान लिया तो चार तिया बारह, छः दूनी बारह, ठीक है। अब बोल रहा है कि यदि दोनों pipe बारी बारी से घंटे खोले जाते हैं तो pipe ए से शुरुआत करते हुए कितने समय में टैंक भर जाएगा, यानी कि पहले ए pipe को खोलेंगे एक घंटे, फिर बी pipe को एक घंटे, फिर ए pipe को एक घंटे, फिर बी pipe को एक घंटे, ठीक है, ऐसे खोलेंगे जैसे काम करवाते थे हम लोग। तो पहले एक घंटे में ए pipe कितना पानी भर देगा, तीन लीटर पानी भर देगा। दूसरे घंटे में कितना भर देगा ये, दो लीटर पानी भर देगा। तो एक घंटे में कितना पानी भरा गया ये नहीं पता, लेकिन मुझे ये पता चल गया कि दो घंटे का एक सेट है और दो घंटे के एक सेट में कितना लीटर पानी भरा गया, पांच लीटर पानी भरा गया। अब दो दो घंटे के कितने सेट चाहिएंगे बारह लीटर पानी भरने के लिए? नहीं सर, पांच को तो बारह बना ही नहीं सकता, पांच लीटर को। तो इसके नजदीक लेके जाओ, सिखाया था ना, नजदीक लेके जाओ। तो नजदीक लेके गए तो कितना लीटर पानी भरा जाएगा, दो यहाँ मल्टीप्लाई कर दिया, दो यहाँ मल्टीप्लाई कर दिया, यानी दो दो घंटे के दो सेट, यानी कि चार घंटे जब चल जाएगी तब कितना लीटर पानी भर चुका होगा, दस लीटर पानी भर चुका होगा। बचेगा कितना पानी, दो लीटर पानी। अब नेक्स्ट डे कौन सी pipe खुलेगी, दो दो के सेट के बाद पहले जो होती है वो ए खुलेगी। तो ए एक घंटे में बोल रहा है ना, एक घंटे में तीन लीटर पानी भरती है, तो दो लीटर पानी कितने घंटे में भरेगी, दो बटा तीन घंटे में। तो चार घंटे ये, दो बटा तीन घंटे ये, तो टोटल कितना पानी लगेगा। सेम क्वेश्चन अल्टरनेट डे वाला। नेक्स्ट प्रश्न, ठीक है, ये प्रश्न कर लोगे ना, टाइम एंड वर्क में कराया हुआ है, सेम प्रश्न ऐसा, प्रश्न मतलब क्वेश्चन, ये आंसर आएगा इसका। देखो, a tank is filled in five hours by three pipes A B C, A B C मिला के तीनों मिला के पांच घंटे में भर देंगे इसको। चलो देखते हैं। The pipe C is twice as fast as B, मतलब क्या हो गया, फास्ट का मतलब क्या हो गया, एफिशिएंसी, एफिशिएंसी हो गया ना। And B is twice as fast as A, यानी कि ए बी सी की एफिशिएंसी में रेशियो दिया गया है मुझे इसे, और टाइम एंड वर्क में भी हमने रेशियो निकाला था। और एफिशिएंसी के बारे में एक बात बताई थी, एफिशिएंसी रेशियो में होती है, इसका मतलब उसको रियल एफिशिएंसी मान सकते हो आप लोग, मान सकते हो नहीं मान सकते हो, रियल एफिशिएंसी मान सकते हो। बोल रहा है कि B is twice as fast as A, A का ट्वाइस है बी, तो ए अगर एक है तो बी की कैपेसिटी कितनी होगी, दो हो गई।
ठीक है, C is twice as fast as B, C जो होगा वो बी से दो गुना फास्ट है, यानी कि बी अगर दो है तो ये कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा। ठीक है, तो इसकी कैपेसिटी एक, इसकी दो, इसकी तीन, कैपेसिटी मतलब एफिशिएंसी इसके यहाँ के सेंस में, pipe के सेंस में। ठीक है, how much time will pipe A alone take to fill the tank. बताओ भाई तीनों मिला के ये एक घंटे में कितना भर सकते हैं, सात लीटर भर सकते हैं, और तीनों को मिला के कितने घंटे लग रहे हैं, पाँच घंटे लग रहे हैं, यानी टैंक की कैपेसिटी कितनी आ गई, एक घंटे में सात लीटर भर रहे हैं तीनों मिला के, तो पांच घंटे में पैंतीस, ये टैंक की कैपेसिटी आ गई कि नहीं आ गई, ये टैंक की कैपेसिटी आ चुकी है। उसके बाद में देखना how much time will be A alone to take to the fill the tank, A को कितना टाइम लगेगा, तो ए एक घंटे में एक लीटर पानी भरता है तो इतना लीटर पानी कितनी देर में भरेगा, ये कैपेसिटी निकालनी आ गई ना, क्योंकि तीनों मिलके पांच घंटे में भरते हैं, तो तीनों एक घंटे में कितना भरते हैं, सात लीटर, तो पांच घंटे में पैंतीस लीटर। ए अकेला एक घंटे में एक लीटर भरता है तो पैंतीस लीटर पैंतीस घंटे में भरेगा। चलो भाई, मैंने क्या बीच में इधर उधर आपको बताने के चक्कर में पूरे क्वेश्चन को ध्यान से नहीं देखा। छः मिनट तक सिक्सटी सिक्स भर देंगे ये, ठीक है, ये ग्यारह गुणा छः आ गया। अब ये एक टैंक और आ गया, ठीक है, साढ़े सोलह मिनट में, तो साढ़े सोलह मिनट में ए और बी कितना भरेंगे, ए और बी कितना भरेंगे, मल्टीप्लाई बाई, एक सेकंड रुकना मैं इसको निकाल रहा हूँ, एक सौ इक्यासी पॉइंट पाँच, यहाँ तक मैं समझा चुका था आपको। अब देखो ए और बी सिक्सटी सिक्स तो पहले भर चुके थे और इतना आप भर दिया उन्होंने, तो ए और बी ने भर कितना दिया टोटल मिला के, खाली कर रहे हैं ना तो भरा हुआ देखना पड़ेगा इसमें, ठीक है। तो दो सौ चालीस, दो सौ सड़सठ पॉइंट पाँच, दो सौ सैंतालीस पॉइंट पाँच, इतना पानी ए और बी ने भर दिया, ठीक है, ए और बी ने भर दिया, और ये पानी पूरा टैंक खाली हो गया, इसका मतलब खाली किसने किया ये, ये टैंक इतना, दो सौ सैंतालीस पॉइंट पाँच, ये खाली किया सी ने, जो सी खाली करने वाली pipe थी, ठीक है। और ये कितने मिनट में खाली किया, साढ़े सोलह मिनट में खाली कर दिया भाई। इसको निकालो सर, इनपुट आउटपुट क्या होता है, कितने पे कट रहा है, एक सौ साठ, ये पच्चीस सौ, पॉइंट से पॉइंट काट दो एक बार, पंद्रह एकम पंद्रह, ग्यारह से काट देते हैं, ग्यारह एकम ग्यारह, ग्यारह पंजो पचपन, ग्यारह दूनी बाईस, ग्यारह दूनी बाईस, ग्यारह पंजो पंद्रह बार कट गया भाई, ठीक है। तो ये जो पानी था ना, ये दो सौ सैंतालीस पॉइंट पाँच लीटर सोलह पॉइंट पाँच मिनट में खाली किया, इसका मतलब पंद्रह लीटर पानी एक मिनट में खाली करेगी सी, ठीक है। How much time the third tap can empty the full tank, कितने टाइम में ये खाली कर सकती है, तो नब्बे है, ठीक है। तो नब्बे लीटर पूरा है, एक मिनट में पंद्रह लीटर खाली करे तो नब्बे लीटर कितने में खाली करेगी, पंद्रह छः का नब्बे, छः मिनट आंसर आएगा। ये थोड़ा सा मैंने ना यहाँ पे थोड़ा ध्यान नहीं दिया, यहाँ पे मैंने ऐसे पढ़ लिया कि इसने भर दिया, ठीक है ना, तो वो थोड़ा सा मैंने मिस इंटरप्रेट कर लिया, ठीक है, वरना छोटा सा प्रश्न था ये, इसीलिए कैलकुलेशन इतना उलझ गया इसके अंदर, क्योंकि मैंने यहाँ पे जो ये था ना, हर बार टैंक को भर ही रहे हैं हम लोग, ठीक है, खाली कर ही नहीं रहे हैं, तो वो दिमाग में ऐसे ही बैठ गया। इफ द एक ही टॉपिक जब लगातार ऐसे पढ़ते हैं तो इतना ध्यान नहीं जाता है, वो चीज़ें फ्लो में आ जाती हैं। तो इसने बोला कि if the tank empties in sixteen and half minute, तो मैंने ये इम्पटीज को भूल गया, मैं सोच रहा था इतनी देर में भर दिया उन्होंने, मैं ऐसे सोच रहा था, ठीक है। क्वेश्चन बच गए हैं, कंप्लीट ही करेंगे आज इसको। चलो ये वाला क्वेश्चन देखो आप लोग, देखो अब जब ऐसा क्वेश्चन आया ना तो बारह, ध्यान से समझना, जैसे पीछे एक क्वेश्चन गया था ना, ये गया था, इसमें ये तीन pipe भरने वाली थी, दो pipe खाली करने वाली थी, तो ये तो कम थी पाइपें, तो हमने ऐसे लिख के इसका एलसीएम ले लिया, ठीक है। लेकिन यहाँ पे देखो, यहाँ पे बारह pipe लगे हुए हैं, उसमें से कुछ भरने वाले pipe है तथा कुछ खाली करने वाले pipe है। प्रत्येक भरने वाला pipe, जो प्रत्येक भरने वाला pipe के आगे प्लस लिख दिया करो, ठीक है, प्रत्येक भरने वाला pipe छह घंटे में भर सकता है, छह घंटे में भर सकता है, एक सेकेंड, छह घंटे में भर सकता है नहीं, प्लस सिक्स भर सकता है। वो प्रत्येक खाली करने वाला pipe बारह घंटे में खाली कर सकता है, यानी कि बारह घंटे में नहीं माइनस बारह खाली कर सकता है, ठीक है। अब कितने कितने pipe है आपको पता है क्या? ये नहीं पता है आपको कितने ऊपर वाले pipe है, कितने नीचे वाले pipe है। तो आप अगर इनका एलसीएम लोगे तो बारह आ जाएगा, ये छह दूनी बारह और बारह एकम बारह, ये माइनस एक खाली कर रहा है। इतना समझ में आ गया सभी को? इस बार यहाँ पे बारह बार छह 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 नहीं लिखना है और ये इस, इस तरीके से नहीं लिखना है। ये एक pipe जो भी भरने वाला pipe होगा, ये एक pipe जो भी खाली करने वाला pipe होगा, लेकिन ऐसे टोटल मिला मुलू के कितने pipe हैं?
ये टोटल pipe है, मिला मिलू के कितने pipe है, बारह pipe है ना। हाँ, बारह के हिसाब से सोचना है आपको, लेकिन कितने कितने मिनट में यदि सभी नलों को एक साथ खोल दिया जाए, सबको एक साथ खोल दिया भाई, तो चार घंटे में भर जाती है। भरने वाले नलों की संख्या ज्ञात कीजिए। देखो मान लेते हैं कि भरने वाली जो नल है ना वो एन है और ये एम है, ये एन है और ये एम है, ठीक है। तो एन प्लस एम कितनी हो गई, बारह हो गए कि नहीं हो गए, बारह हो गए, ठीक है। अब बोल रहा है कि तब टंकी चार घंटे में भर जाती है। अब मुझे एक बात बताना, एन pipe खोले जाएंगे भरने वाले, तो एक घंटे में दो लीटर पानी भर रहे हैं, तो एन pipe कितना पानी भर देंगे एक घंटे में, दो एन pipe भर दे, भर देंगे कि नहीं भर देंगे बताओ, दो एन pipe भर, दो एन पानी भर देंगे। और ये जो एम pipe खोले जाएंगे ये कितना खाली कर देंगे, माइनस एम खाली कर देंगे, बताओ, ठीक है। और ये दोनों pipe कितनी देर तक चला रहे हैं हम इनको, ये तो एक घंटे का प्रोसेस हो गया इनका, एक घंटे में ये कर देंगे ये। अब ये कितने घंटे तक चल रहे हैं देखना भाई नीचे, चार घंटे तक चल रहे हैं। ये चार घंटे तक चलने के बाद में फुल कर दिया टैंक को, the tank will be the full, यानी कि टैंक कितना लीटर पानी भर दिया, इतना लीटर एक घंटे में भरा, चार घंटे तक चला तो कितना पानी भरा गया, बारह लीटर, क्योंकि टैंक की कैपेसिटी मैंने कितना माना है, बारह माना है। दोनों को सोल्व कर लेंगे तो एन और एम आ जाएंगे कि नहीं आ जाएंगे। इनलेट pipe का मतलब भरने वाला pipe, आउटलेट का मतलब खाली करने वाला, ठीक है। तो इन दोनों को सोल्व करो, चार तिया बारह। अब दोनों को देखो प्लस कर दो, प्लस कर देंगे तो ये कट जाएगा एम एम, यानी थ्री एन आ जाएगा ये, थ्री एन और बारह और तीन पंद्रह, तो एन की वैल्यू कितनी आ जाएगी, पाँच आ जाएगी। आपको एन की वैल्यू निकालनी है, एम की निकालनी है, एन की निकालनी थी, then find the number of inlet tap, तो पाँच आ गए, एन की वैल्यू निकालनी थी, पाँच आ गए, ठीक है। उम्मीद करता हूँ समझ में आया होगा। नेक्स्ट प्रश्न पर चलते हैं। देखो ये प्रश्न मैंने टाइम एंड वर्क में छोड़ दिया था आपका, तो यहाँ पे समझा देता हूँ, ठीक है। अगर आपको इस टाइप का प्रश्न दिया जाए तो कुछ नहीं करना है, लेकिन आएगा नहीं वैसे एग्जाम में, आता नहीं है ऐसा क्वेश्चन, क्योंकि सबको पता है ट्रिक, ठीक है। ये क्वेश्चन बोल रहा है pipe A takes four minutes more to fill the cistern, pipe A and B open together, यानी कि pipe ए और बी को एक साथ खोल दो आप और ए को एक साथ खोल दो, तो ए pipe वो चार घंटे ज्यादा लेगी, किससे, ए और बी pipe को जब एक साथ ओपन करेंगे उससे। Second pipe B takes nine minutes more to fill the cistern, minute में दिया गया है, then two pipe A and B open together, यानी कि देखो ए और बी को एक साथ मान लो आपने खो, आपने खोल दिया, तो मान लो एक्स मिनट ले रही है ये, तो अगर ए को अकेले को खोलोगे तो वो ए इन दोनों का जो टाइम है उससे कितने मिनट ज्यादा ले रहा है, चार मिनट ज्यादा ले रहा है। अगर बी अकेले को खोल देंगे तो वो उस टैंक को भरने में कितने मिनट ज्यादा ले रहा है, नौ मिनट ज्यादा ले रहा है। ठीक है, जब ऐसा प्रश्न है जब दोनों पाइपों का दे रखा है, दूसरे का और इसका डिफरेंस दे रखा हो, तब आपको पूछा जाएगा when will be the cistern be filled if both pipes are opened simultaneously. दोनों pipe को एक साथ खोल दिया जाए तब कितनी देर में भरेंगे, तो दोनों का अंडर रूट निकाल दिया करो आप, नौ गुणा चार जो भी वैल्यू दे रखी है, ये रटा रटाई चीज है, छह आंसर आ जाएगा बस, इसमें ज्यादा दिमाग ही नहीं लगाना सर कैसे हुआ। इस टाइप का कोई प्रश्न आ जाए तो सीधा अंडर रूट निकाल देना बस। ठीक है, कुछ भी सोचने का जरूरत नहीं है इधर उधर का। ठीक है, निकाल दोगे ना? ठीक है, चलो, तो ये आपका pipe and cistern भाई खत्म हो गया है, कंप्लीटेड। तो आप लोगों का टाइम एंड वर्क और pipe and cistern कंप्लीट हो चुका है।